आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो।
सबसे सस्ता सोलर गुजरात में लगता है। मेरा हार्डवेयर तो सेम है, बट क्योंकि कोई भी सॉफ्ट कॉस्ट जो होती है, वो ट्रांसपोर्ट की हो, वो सेल्स की हो, वो ऑपरेशंस की हो, वो खर्चे इतने स्मूथ है वहाँ पे कि वहाँ पे वो पॉजिटिव साइकिल चला गया। एंड चीज़ें अगर सस्ती हैं तो ज़्यादा लोग खरीदना चाहते हैं।
पॉजिटिव साइकिल मतलब?
अब कुछ ज़्यादा लोग ने खरीद लिया, अब आप सोचो आपके लेफ्ट में शर्मा जी रहते हैं, उन्होंने खरीद लिया, राइट में मेहता जी रहते हैं, उन्होंने खरीद लिया, आपके लिए रिस्क कम होगी ना। हाँ ठीक है, अब सब खरीद रहे हैं, मैं भी खरीद लेता हूँ। मुझे लगता है इंडिया में एक नेबर सिंड्रोम है, किसी को भी ना पहला बंदा नहीं होना, किसको रिस्क नहीं लेनी यहाँ पे। बट अगर आपके पड़ोसी ने कर लिया, आपकी कम्युनिटी ने कर लिया आ, कोई डिसीजन, तो आपके लिए भी आसान पड़ता है। लव मैरिज की तरह है ना, घर में पहली बार जो करता है आ, उसको तो खूब डांट पड़ती है, बट बाद में people get used to it.
हम्म हम्म।
तो आ, और ये इतनी बड़ी परचेस है, उन्हें यार दो लाख खर्चा करने पड़ते हैं। अब आप सोचो आ, जो एच एन आई लोग हैं, बहुत अमीर हैं, उनके लिए तो बड़ा डिसीजन नहीं होगा, बट जो मिडिल क्लास है इंडिया का, which is the bulk of the country, उनके लिए दो लाख की परचेस कितनी बड़ी है। एंड मैं अगर आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड दूँ, यहाँ पे गाड़ी जैसी परचेस है, ऐसी कितनी कंपनियाँ हैं जिनसे आप दो लाख की चीज़ खरीद सकते हो, ऐसी कितनी चीज़ें हैं जो दो लाख की खरीदते हैं।
गाड़ी जैसी परचेज है ये।
हमने ना मतलब
पर दो लाख रुपए की वजह से बहुत सारा पैसा बचेगा भी लॉन्ग टर्म में।
अब ये है कि आप सो अगर मैं इकोनॉमिक्स बताऊं इसकी, दो लाख में से गवर्नमेंट आपको चालीस हज़ार की तो सब्सिडी देती है।
हाँ।
आप अगर अच्छा सोलर खरीदें तो जैसे सोलर स्क्वायर है, अपने कस्टमर क्या करता है, हम तो चालीस हज़ार गवर्नमेंट ने दिए, एक लाख साठ हज़ार का हम आपको लोन देंगे। अब कस्टमर की investment जीरो,
मतलब ईएमआई पे खरीदता है।
हम ई एम आई पे देंगे। अब ये पाँच साल का ई एम आई है, आपका बिजली का बिल है महीने का तीन हज़ार और आपका ई एम आई आ रहा है ढाई हज़ार, तो आप तो पहले दिन से, पहले महीने से आप तो पैसा बना रहे हो। और ये पाँच सौ रुपये हर महीने के बचेंगे पहले पाँच साल, पाँच साल बाद तो आपका पूरी बिजली फ्री, ना ई एम आई की किश्तें देनी है, ना बिजली का बिल भरना है।
एक मिनट, जो लोग नहीं समझे, मैं समझा जो आप कह रहा हूँ, पर I try breaking it down little more.
हाँ please please यार,
अभी मतलब solar energy के बिना जो बिजली आप घर पे यूज करते हो वो कोल बेस्ड बिजली होती है बेसिकली।
हम्म यस,
एज इन कोयले को जलाकर वो बिजली बन रही है और रफली हर महीने मान लो आप तीन हज़ार का खर्चा कर रहे हो उस बिजली पर। जब आपने घर पर solar energy के पैनल्स इंस्टॉल किए तब इनिशियली उसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा रहेगा। ऐसा लगेगा कि घर पे एक आपने गाड़ी खरीद के रखी है। पर कुछ कुछ कंपनीज आपको ईएमआई स्कीम्स में solarpanel install करके दे रहे हैं। अभी वो ईएमआई में कितना खर्चा आ रहा है? रफली ढाई हज़ार का। वहाँ हर महीने आपको पाँच सौ रुपये सेव करने का मौका मिलेगा इफेक्टिवली।
पहले पाँच साल, हाँ, और पाँच साल के बाद तो पूरे तीन हज़ार रुपये बच रहे हैं आपके।
हाँ, क्योंकि एक बार आपका वो लोन खत्म हो गया, फिर जिंदगी भर के लिए या एटलीस्ट दस साल के लिए तो।
सो उधर जो टेक्नोलॉजी है ना वो तो पच्चीस तीस साल तक आसानी से चलती है। अगर आपने अच्छा खरीदा है, मेंटेन किया है, तो आसानी से, मतलब दस तो बहुत ही कम पीरियड हो गया।
ओके, एक गाड़ी की तरह ही है, मतलब जो solarpanel है।
सो फनी बात ये है ना, ये हमने हमारे से किसी भी बायर ने, कोई होम ओनर ने कभी कोई पच-, अपना घर छोड़ के किसी ने कोई पच्चीस साल की लाइफ वाला कोई प्रोडक्ट ही नहीं खरीदा।
हम्म।
और अगर मैं आपको बेस्ट टेक्नोलॉजी दे भी दूँ तो किसी को विश्वास नहीं कि नहीं पच्चीस साल तो नहीं चलेगा, दस तो चलेगा। मैं दस के हिसाब से गणित करता हूँ। एंड मैक्सिमम जो, आ, आ, जो डिसीजन मेकर्स है, जो होम ओनर्स है, वही लोग कि हाँ दस साल चल गया तो भी ठीक ठाक है। इकोनॉमिक्स इतनी अच्छी है, आप सोचिए ना, एक डिसीजन आपने आज लिया, आपके पैसे नहीं लगे, डे वन से पैसे बच रहे हैं, एक डिसीजन से आपको आज दस लाख रुपए एक, एक मिडिल क्लास फैमिली, और ये नहीं कि सिर्फ बॉम्बे या पुणे में पॉसिबल है, ये देश के किसी भी गांव में, किसी भी टाउन में, आ, अगर आपकी खुद का घर है और आपकी खुद की छत है, आ, आप ये डिसीजन ले सकते हो।
हम्म।
एंड आई थिंक बहुत मतलब, और इसको अगर अच्छे से ख़रीदा आपने तो ये तो एफडी की तरह है। आप सोचिए ना, आपने दो लाख रुपए लगाए और हर साल आपको अगर चालीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं, आपने अच्छे पूरा आपका दो लाख रुपए हैं आपने लगा दिए अपने घर पे सोलर, कोई ई एम आई कुछ नहीं खरीदा, अब हर साल आपको चालीस हज़ार रुपये मिलते चले जाएंगे। आप अगर वो एक्सेल पे आप रिटर्न निकालोगे, सारे जो, अ, फाइनेंस का अगर लोगों को इंटरेस्ट आता है ना, इसका रिटर्न बीस परसेंट है पच्चीस साल तक।
हम्म।
और बिजली अगर और महंगी होती चली गई तो आपका रिटर्न तो और बेटर होता चला गया।
मतलब आज के मॉडर्न टेक्नोलॉजीज जो नॉन सोलर पावर बेस्ड पावर है, इफेक्टिवली आपका पैसा वहाँ वेस्ट हो रहा है, क्योंकि आज तक अच्छी टेक्नोलॉजीज नहीं निकल के आई थी, पर अब सोलर पावर की वजह से आगे जाकर आपका पैसा बचेगा।
हम्म, हम्म। और मैनकाइंड के मतलब इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम ये है कि मैनकाइंड की हिस्ट्री में कभी भी हमने ना एक, लाइक एक इंडिविजुअल ने कभी एक सोर्स ऑफ एनर्जी पावर को ओन नहीं किया है। आ, आप कितने भी साल पहले चले जाए, या तो गवर्नमेंट दे रही है, सरकार दे रही है, राजा महाराजा दे रहे हैं आपको, या तो आप अंधेरे में रह रहे हो। यहाँ पे हर घर अपना उनका खुद का एक पावर प्लांट होगा। ये कॉन्सेप्ट लोगों के दिमाग में धीरे धीरे जा रहा है। यहाँ पे अवेयरनेस चाहिए।
बेसिकली आपके इंडस्ट्री में सबसे बड़ा प्रॉब्लम एडुकेशन है, ऐसा मेरे को लग रहा है।
पहला एजुकेशन जो सरकार को ही करना पड़ेगा, कोई पब्लिक कंपनी, हम कितना भी हल्ला बोल करें वहाँ पर, आई थिंक जो सरकार कर सकती है आ, वो एक बात है। और दूसरा है ट्रस्ट, जो मैं बोल रहा था कि आप, आप मुझे बताइए, एक मिडिल क्लास में जो हमारा आज व्यूअर होगा, कितनी चीज़ें खरीदी होंगी उन्होंने दो लाख की अपने लाइफ में? मैं आपको अगर मेरे कंज्यूमर के बारे में बताऊं तो उन्होंने घर खरीदा है, सेवेंटी परसेंट ऑफ जो लोग सोलर जा रहे हैं उनके पास गाड़ी नहीं है।
गाड़ी।
इंडिया में एसी पेनिट्रेशन अगर मैं आपको गेस करने बोलूँ कितना होगा, छः परसेंट है। तो लोग सोलर खरीदते हैं एसी खरीदने के पहले, गाड़ी तो छोड़िए। घर में शायद एक एजुकेशन लोन होगा और शादियों में ज्वेलरी खरीदी होगी, बट ये उनकी लाइफ की सबसे चौथी लार्जेस्ट परचेज हो जाती है। यहाँ पे ना एक एजुकेशन, और वो एजुकेशन में लोगों को लगे हाँ सोलर तो सही है भाई, इतनी सब्सिडी, इतना लोन, इतनी सेविंग मिल रही है, सही सोलर क्या है? क्योंकि आपने दो लाख की investment कर दी या लोन ले लिया और नहीं चला, आ, तो वो फियर में लोग डिसीजन नहीं लेते। और हमें तो ये रियलाइज हुआ जब हमने ये काम करना शुरू किया कि हमें जो ट्रस्ट अचीव करना है, एजुकेशन तो हम कर रहे हैं, जितनी हमारी हैसियत है हम उतना किए जा रहे हैं, गवर्नमेंट को भी करना है वो भी कर रहे हैं, बट ये जो ट्रस्ट है, ये ट्रस्ट डेफिसिट ओवरकम करना बहुत ज़रूरी है। लोग इंडिया में बोलते हैं कि इंडिया कॉस्ट सेंसिटिव है, मुझे लगता है इंडिया ट्रस्ट सेंसिटिव है।
हम्म।
और वो अपने ट्रस्ट हमें जो क्रिएट करना है वो एक मारुति का ट्रस्ट है, वो एक एच डी एफ सी का ट्रस्ट है, और वो ट्रस्ट अर्न करना, आप सोचिए ना, मेरे मिडिल क्लास फैमिली से मैं बात कर रहा हूँ, सर पच्चीस साल सोलर चलेगा, दो लाख की investment कीजिएगा, उनके दिमाग में क्या आता है, आ, ये बंदा पैसे लेके भाग गया तो, ये अगर मुझे बहुत खर्चे आए तो, जितना बोल रहे हैं बिजली बनाए उतनी नहीं बनाए तो, ये इतने जो फियर हैं यहाँ पे हमारे जैसे लोगों को आई थिंक हमें अपना हमारी इंडस्ट्री का लेवल उठाना है। अभी क्या बहुत ही अनऑर्गेनाइज तरीके से लोकल कंपनियां लगा देती हैं, they are contributing to the mission but वो ट्रस्ट गंवा रहे हैं। और क्या एक आप सोचिए ना, आपके पड़ोसी ने किसने लगाया और उनका एक्सपीरियंस खराब रहा, वो दस लोगों को बोलेगा आ, कि मत जाओ यार मेरे तो पैसे नहीं बचे। तो ये एक चैलेंज है जो ओवरकम करना है, एंड uh, ये हम टू एन एक्सटेंट कर पाए। जैसे हमने जब business शुरू किया तो हमने बोला कि यार हम बहुत बार ना कंपनीज कैसे आजकल ग्रो करती हैं, डिजिटल मार्केटिंग करती हैं, फेसबुक पे ऐड दिखाएंगी, इंस्टाग्राम पे ऐड दिखाएंगे, गूगल पे दिखाएंगे, हम भी दिखाते हैं, बट हमने बोला कि हमारा एक तिहाई से फिफ्टी परसेंट business अगर हम रेफरल के थ्रू जीत पाएँ तो हम मार्क ज़करबर्ग को अमीर नहीं कर रहे, जो फेसबुक के ओनर है कि यार वो अमीर हो गए ऐड दिखा दिखा के, एंड हमने वो ट्रस्ट क्रिएट किया। तो हम पूरे इंडिया में नहीं गए, हमने छोटे छोटे शहर पकड़े, वहाँ पे इंश्योर किया कि यार मुझे अगर गुप्ता जी ने खरीदा है तो वो शर्मा जी को रेफर कर रहे नहीं कर रहे, मेहता जी को रेफर कर रहे नहीं कर रहे, वहाँ से हम सोलर भी सस्ता कर पाते हैं, ट्रस्ट बना पाते हैं। कोई भी इंडिया में दो लाख की चीज़ ऐड देखने से नहीं खरीदने वाला, वो ट्रस्ट पे खरीदने वाला है। एंड लाइक मैंने काफ़ी ट्रस्ट की बात की, मुझे लगता है आप मुझसे खरीदो, किसी और से खरीदो, आपने सोलर लगाना चाहिए क्योंकि वो देश के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके फाइनेंसेस के लिए, प्लानट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा खरीदो।
खराब वाले होता
बहुत बहुत। मैं एक स्टेप बैक पीछे लेता हूँ। solar panel में ऊपर तो कांच लगा है, एल्यूमिनियम लगा है, जो एक्चुअली जो टेक्नोलॉजी बिजली बनाती है वो ना वेफर थिन, वो आपके हेयर थिन होती है।
हम्म।
आ, और वो फैक्ट्री में तो चलो अच्छी बन गई, जब आपके घर पर है तो वो ट्रांसपोर्ट हो रही है, इंडिया के रस्तों पे ट्रांसपोर्ट हो रही है, लेबर इंडिया में स्किल्ड लेबर तो है नहीं, आ, तो जब लेबर आपके छत पे लगा रही है, आप मेंटेन कर रहे हो उस चीज़ को, तो यहाँ पे ना बहुत डैमेजेस हो जाते हैं। और ये डैमेज मैन्युफैक्चरर तो कंट्रोल नहीं करता, आ, क्योंकि वो तो अपने फैक्ट्री में बना रहा है। जैसे हम गाड़ियाँ बनाते हैं, मारुति बड़ी क्यों बन पाई? क्योंकि उनकी हर गाड़ी उनके फैक्ट्री में कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में बन रही है। हमारा चैलेंज ये हमें सत्तर कंपोनेंट लेने पड़ते हैं, आ, और एक गाड़ी के इक्विवेलेंट दो लाख की चीज़ टेक्निकल प्रोडक्ट हमें हर रोज़ एक नई छत पे उसी क्वालिटी की बनाने जो पच्चीस साल चले। आ, आसान नहीं है, इम्पॉसिबल नहीं है। आई थिंक वो कि वो क्वालिटी की तरफ नच करें, और ये बोलना, मैं यहाँ पे मेरे लिए बहुत आसान है बोलना कि हम क्वालिटी का काम करते हैं, बाकी लोग नहीं करते। आई थिंक हम लाइक मैं पर्सनली मेरी टीम जो है, हम इतने मोटिवेटेड है कि हम सोलर को लाइक हमारा एक ही मिशन है, हम हमें पता है कि देश 2030 में तो सोलर जाएगा ही जाएगा, क्योंकि आस पड़ोस मोमेंटम इतना होगा, आ, पड़ोसी लगा रहे हैं, गवर्नमेंट बोल रही है, आ, आ, आप जाओगे सो 2030 में, मेरा कंट्रीब्यूशन क्या है climatechange में? मैं अगर जो जो घर 2030 में सोलर जाता, क्या मैं उसको 2027, 26, क्या मैं एक दिन पहले, जो वो जिस दिन सोलर जाना था उसके एक दिन पहले अगर हम उसको सोलर ले जा पाए, तब हमने climatechange में हमारा कंट्रीब्यूशन किया। क्योंकि जितने जल्दी आप आ, आ, अच्छी बिजली बनाएंगे उतना आप और पर्यावरण को बेटर इम्पैक्ट कर पा रहे हो। और यहाँ पे ना दो चीज़ें चाहिए, और यहीं पे जो मैं हम पहले बात करते हैं पैशन की, आ, जो बेस्ट टैलेंट होते हैं, बहुत स्मार्टेस्ट लोग होते हैं, बट उनमें अगर जुनून नहीं है कि क्यों ये काम कर रहे हैं, तो वो चीज़ें या तो बहुत ही कम कॉस्ट वाली बना देंगे, या तो चीज़ें महंगी बनाएंगे, अट्रैक्टिव बनाएंगे। बट दोनों में दिक्कत क्या होती है, मैंने सोलर बहुत अट्रैक्टिव बना दिया, अच्छे से पैकेजिंग कर दी, सर्विस टाइम पे जा रही है, बट मैंने बहुत महंगा कर दिया, कम लोग सोलर जाएंगे। और मैंने सस्ता बनाने की आड़ में ट्रस्ट खो दिया कि मैं सर्विस नहीं दे पाया, जितनी बिजली बनानी थी उतनी नहीं बना पाई। तो शुरुआत में तो business आ जाएगा, दो साल बाद आप या तो इंडस्ट्री में नहीं रहोगे या तो आपका नाम खराब हो गया होगा। एंड यहीं पे जो मैजिक क्रिएट करना होता है कि यार मैं अच्छी क्वालिटी कम कॉस्ट में, सही कॉस्ट में कैसे दे पाऊँ और कैसे उसके पीछे पड़ा रहा हूँ। यहाँ पे जो आ, जो मिशनरी लोग, आ, आपने अगर टर्म सुना होगा मिशनरी और मर्सनरी, कुछ लोग जो पैसे के लिए काम करते हैं, अच्छा काम करते हैं, मेहनती हैं, बहुत अक्लमंद है, बट वो खुद के लिए कर रहे हैं। और वहीं पे आ, उसका 99% वाला अकल वाला इंसान, बट अगर मिशन पे हम देखते हैं ना, हर कोई आ, हर किसी को आई I T I होने की ज़रूरत नहीं है यार, जो इम्पैक्ट क्रिएट कर रहे हैं। आ, तो वो जुनून अगर जो लेके आता है, मैं अपनी टीम में देखता हूँ, ज़रूरी नहीं कि बेस्ट डिग्री वाला इंडिविजुअल होगा, बट अगर कोई टेक्निकल काम करता है बट उसको दिख रहा है कि यार ये कस्टमर सोलर जा सकता है बट नहीं जा रहा क्योंकि कुछ तो दिक्कतें आ रही है, उनकी छत में दिक्कत होगी, कस्टमर मान नहीं रहा है। वो घुस जाते हैं, वो सेल्स टीम के साथ में लग जाएंगे, वो ऑपरेशंस टीम के साथ में लग जाएंगे, फाइनेंस टीम के साथ में लग जाएंगे। वो एक थ्रेशोल्ड ओवरकम कर पाते हैं क्योंकि यार हमें हम हम क्यों काम कर रहे हैं, मैं nobody works for a person, और बहुत कम लोग हैं जो सिर्फ पैसे के लिए काम करते हैं। People work for a mission, वो कोई भी कंपनी हो, आ, वो हॉस्पिटल्स हो, business हो, वो मिशन अगर आप सही दे पाए लोगों को, आई थिंक ट्रू चेंज तभी हो पाएगा।
This is the truth about हर घर सोलार। मतलब आपने एक बहुत रियलिस्टिक पिक्चर ड्रॉ आउट की है। दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।